क्वेश्चन में बड़ी पावर है। लीडर के पास सिर्फ एक क्वेश्चन होता है। आपको एक दूसरी स्टोरी सुनाता हूं। चार्ल्स श्वाब हुआ एक, चार्ल्स श्वाब स्टील का किंग है, था। चार्ल्स श्वाब मतलब स्टील में अगर कोई लक्ष्मी नारायण मित्तल था तो चार्ल्स श्वाब था। रात को नींद नहीं आ रही थी तो फैक्ट्री चला गया। फैक्ट्री में भट्टी में गर्म होके और वो उसको मांस को मोल्ड करके शेप बना रहे थे। खड़ा हुआ देख रहा था। फिर एक वर्कर को बुलाया कि आप ये एक शिफ्ट में कितने करते हो आप, बैच, बैच बोलते हैं इसको इंजीनियरिंग भाषा में, बैच, कितने बैच प्रोड्यूस करते हो? तो वर्कर ने बोला सर फाइव, पांच बैच होते हैं एक शिफ्ट में। बोला ठीक है, चौक लेके आओ। एक चौक लाया, चौक पे उसने छह लिख दिया फर्श पर। फर्श पे क्या लिखा? छह। कुछ नहीं बोला, सिर्फ छह लिखा और चला गया। तो चेयरमैन कंपनी का आया हो, एक वर्कर से पूछे कि कितने बैच निकालते हो, और वो बोले पांच, और वो और कुछ नहीं बोलता, सिर्फ छह लिख के चला जाता है, तो क्या होगा उसका असर देखिए। तीन हफ्ते के बाद वही बैच में, उसी शिफ्ट में छह बैच निकलने लगे। तो सबको बड़ी हैरानी हुई कि ये हुआ क्या। तो जब उन्होंने रिसर्च की तो पता लगा कि साहब जब छह लिख के गए तो आने वाली शिफ्ट के लोगों ने बोला ये क्या लिखा हुआ है? बोला मालूम नहीं, छह लिखा है। पर ये किसने लिखा है? बोला चेयरमैन आए थे। बोला क्यों, क्या बोला उन्होंने? उन्होंने सिर्फ एक सवाल पूछा, कितने बैच होते हैं? हमने कहा पांच। उन्होंने कहा चौक लाओ, छह लिख दिया। इस पर डिस्कशन शुरू हो गया और डिस्कशन शुरू होते हुए ये हुआ शायद बॉस छह चाहता है। अच्छा अगर छह चाहता है तो क्या छह निकल सकते हैं? अच्छा अगर निकल सकते हैं तो कैसे निकल सकते हैं? इसमें से सॉल्यूशन निकलने लगे और तीन हफ्ते के अंदर पांच की बजाय छह, इसका मतलब प्रोडक्टिविटी कितनी बढ़ गई सिर्फ एक सवाल से।